Hello friends, welcome to Pimpalkar Academy और मैं हूं Harsha pimpalkar. तो आज इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले दर्शन शास्त्र के बारे में। तो आज का हमारा मुख्य टॉपिक है कथन के बारे में। और UGC NET में हमेशा ही तीन से चार क्वेश्चन कथन के बारे में पूछे जाते हैं और हमें मालूम है कि एक क्वेश्चन हमारा दो मार्क्स का रहता है और हमें इस बार एक भी क्वेश्चन हमें कथन के बारे में छूटना नहीं छूटना नहीं चाहिए और दो जो मार्क्स है वो हमारे झोली में पड़ने चाहिए। तो इसलिए इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कथन के बारे में। तो पहला हमारा कथन है, एकम सत्यम ब्रह्म जगत मिथ्या जीवो ब्रह्म ब्रह्म न परेह। किसका कथन है? उपनिषद का कथन है। यानी सत्य क्या है? ब्रह्म और जगत क्या है? मिथ्या है। ये जो जगत हमें दिखाई देता है वो क्या है? मिथ्या स्वरूप है। किसमें कहा है? उपनिषद में कहा है। सेकंड है प्रज्ञान ब्रह्म। किसमें कहा, किसका ये कथन है? एतरेचो उपनिषद का ये कथन है। थर्ड है अय आत्मा ब्रह्म। किसका ये कथन है? मांडुक्य उपनिषद का कथन है। अय आत्मा यानी आत्मा क्या है? ब्रह्म स्वरूप है। चौथा है तत्वमसि, छांदोग्य उपनिषद का कथन है। और फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जो है UGC NET में पांच बार पूछा गया है अभी तक। फाइव है अहम ब्रह्मास्मि। किसका ये कथन है? बृहदारण्य बृहदारण्यकोपनिषद का ये कथन है। अहम यानी मैं क्या हूँ? ब्रह्म स्वरूप हूँ। सिक्स है प्रत्यक्षमेव एकम प्रमाणन की बात कौन करते हैं? हमें मालूम है कि चार्वाक जी बात ये करते हैं और चार्वाक ने सिर्फ एक ही प्रमाण की बात करते हैं, वो है प्रत्यक्ष, यानी जो हमें आंखों से दिखाई देती है उनके ही ये बारे में बात करते हैं। सेवन है स्वयं असिध्ययति कथनम पनः किम स्याधित स्याधति। किसकी बात किसकी बात करते हैं? ये कथन चार्वाक जी का है। एट है वो कहते हैं यावत् जीव सुखम जीवत ऋण कृत्वा धूतं पिबत भस्मीभूतस्य देह पुनरागमन कृतः। किसका ये कथन है? महत्वपूर्ण चार्वाक जी का ये कथन है। नाइन्थ है पित्वा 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 पुनः पित्वा यावत् यावत् पतिति भूतल। किसकी बात करते हैं? ये चार्वाक जी का ये महत्वपूर्ण कथन है। किसका ये? चार्वाक जी का महत्वपूर्ण कथन है। अभी तक तो ये कथन UGC NET ने पूछा नहीं गया है, लेकिन अगली बार अगर ये पूछ सकते हैं। टेन है मरणम एव अपवर्ग। किसका कथन है? चार्वाक जी का कथन है। ग्यारह है सुखमेव स्वर्गम दुखमेव नरकम, यानी सुख में हमें सब स्वर्ग के प्रमाण प्रतीत होता है और दुख अगर आया, थोड़ा सा भी अगर दुख हमारे जीवन में आया तो हमें क्या लगता है? ये बहुत बड़े पहाड़ के जैसा लगता है, है ना। तो ये क्या करते हैं? पूरे नर्क के समान हमें दिखाई देता है। कौन कहते हैं? ये चार्वाक जी कहते हैं। और हमें मालूम है कि चार्वाक जी क्या है? सुखवादी है, है ना।
तो बारहवा हमारा क्वेश्चन है, सम्यक ज्ञान दर्शन चरित्राणी किसका कथन है? जैन दर्शन का कथन है। और इसको क्या कहा जाता है? त्रिरत्न कहा जाता है। यानी जैसे कि सम्यक ज्ञान की ये बात करते हैं, सम्यक दर्शन की बात करते हैं, सम्यक चरित्र की बात करते हैं। और हमेशा ही UGC NET के क्वेश्चन में एक क्वेश्चन जैन दर्शन का होता ही है। तो थर्टीन है, जैन दर्शन का स्या का स्यादवाद पागलों का प्रलाप मात्र है। कौन कहते हैं? शंकराचार्य कहते हैं। और शंकराचार्य क्या है? अद्वैतवादी है, है ना। तो किसने कहा है ये कथन? शंकराचार्य जी ने कहा है। फोर्टीन है, स्यादवाद अंधकार व प्रकाश को मिलने का एक प्रयास है। जैसे कि अंधकार और प्रकाश को मिलना है तो जैन दर्शन का स्यादवाद महत्वपूर्ण है। किसका ये कथन है? रामानुजाचार्य का ये कथन है। और रामानुजाचार्य कौन है? विशिष्ट, विशिष्ट, विशिष्ट द्वैतवादी है, है ना। तो फिफ्टीन क्वेश्चन है हमारा, स्यादवाद आत्मघाती सिद्धांत है। किसका कथन है ये? वेदांत दर्शन का कथन है। सिक्सटीन है, पुरयंती दलयंती च पुद्गलम, किसका ये कथन है? जैन दर्शन का ये महत्वपूर्ण कथन है। सेवनटीन है, अस्मिन, अस्मिन सति इदम भवति, अस्मिन अस्ति इदम न भवति, किसका ये कथन है? बौद्ध दर्शन का महत्वपूर्ण कथन है। और एटीन है, एटीन हमारा क्वेश्चन है, अपर प्रत्यम शांत प्रपंचैर प्रतिपंचिम निर्विकल्पम नानार्थम एतौ त्वस्य लक्षणम, किसका ये कथन है? रामानुजाचार्य ने कहा है। और रामानुजाचार्य क्या है? शून्य, शून्यवादी है, है ना। तो ये कथन किनका है? नागार्जुन जी का है। नाइनटीन है, इंद्रियार्थ सन्निकर्षम जन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम, किसका ये कथन है? गौतम जी का कथन है। जो इंद्रियार्थ यानी हमें इंद्रियों से दिखाई देता है, जो हम महसूस करते हैं वो क्या है? ज्ञान क्या है? प्रत्यक्ष है। कौन कहते हैं? गौतम कहते हैं। ट्वेंटी हमारा क्वेश्चन है, साक्षात प्रतीति इति प्रत्यक्षणम, यानी जो हमें साक्षात दिखाई देता है वो क्या है? प्रत्यक्ष है। वो क्या है? साक्षात, यानी जो ज्ञान है वो क्या? प्रत्यक्ष है। किसने कहा है? गंगेश जी का ये कथन है। तो ट्वेंटी नाइन, जो किसी अन्य ध्यान पर निर्भर नहीं, निर्भर नहीं होता वह क्या है? प्रत्यक्ष है। किसने कहा है? विश्वनाथ जी ने कहा है। ट्वेंटी टू, स्वर्ग यतेज्ञ यज्ञ कामः, किसका ये कथन है? कुमारिल भट्ट का कथन है। और कुमारिल भट्ट क्या है? एक मीमांसक है, उनका ये कथन है। तो ट्वेंटी थ्री, जन्म मरण करणागम प्रति नियमत अयुग्य वृत्तेश्य पुरुष बहुत सिद्ध त्रिगुण विपर्यात चैव। किसका ये कथन है? सांख्यकारी का जी का ये कथन है। तो इस वीडियो लेक्चर में हमने बात की है कुछ कथन के बारे में। तो अगले वीडियो में हम और कथन लेकर आएंगे यानी डिस्कस करेंगे। तो thank you, thank you for watching my video.